किस प्रकार का भोजन आपके अंदर जा रहा है आपका अपना मनुवैज्ञानिक पैटर्न बस एक विचार भी ग्रंथियों की कारे प्रणाली में उतार चठाब ले आएगा अपनी ग्रंथियों के काम को संभालने के लिए आपको गोलियां लेनी होती है ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे आप एक गोली खाकर इसे संतुलन मिला सके ग्रंथियों के कारे बदल जाएंगे आप देखेंगे कि जीवन आश्चर जनक रूप से बेहतर प्रकित होगा आज कल बहुत से लोग थाइराइड की समस्या से पीडित है आम तोर पर दवाएं स्थिती को नहीं पलट सकती क्या थाइराइड रोग को ठीक करने का कोई दूसरा तरीका है हमें इसे समझना चाहिए जिसे आप थाइराइड कह रहे हैं योग में हम ग्रंतियों को उस तरह से नहीं देखते लेकिन मेडिकल की दृष्टी से जिसे आप थाइराइड कह रहे हैं वो आपके भीतर का ऐसा स्त्राव है जो आपके सिस्टम को फाइन ट्यून करने की कोशिश कर रहा है हर रोस वो ये तै कर रहा है कि कितना पाचन होना चाहिए कितनी उर्जा पैदा होनी चाहिए कितना वसा पैदा होना चाहिए कितनी मास पेशियां बननी चाहिए सब कुछ ये आपकी शारेरिक संरचना को समायोजित करने की कोशिश कर रहा है आपकी शारीरिक संरचना का, आपकी मनोवैग्यानिक संरचना से बहुत गहरा संबंध है. आज, आपको ये दिखाने के लिए परियाप्ट सबूत है, कि अगर आप यहाँ बैठकर पहाड के बारे में सोचते हैं, तो आपकी ग्रंथिया एक खास तरीके से काम करेंगी. समद्र से कोई संपर्क नहीं, आदमी, ऑरत या समुद्र से कोई संपर्क नहीं, बस एक विचार से ही ग्रंथि के काम में उतार चड़ावा जाएगा. मैं ये बता रहा हूँ कि सिस्टम कितना अच्छा है ये आपको अच्छी हालत में रखने के लिए हर चीज को संतुलित करने की कोशिश कर रहा है आपके साथ समस्या ये है कि आपको एक बैलगाड़ी चाहिए थी लेकिन उन्हों ने आपको एक बड़िया अंतरिक शियान दे दिया हर चोटी चीज तमाम चीजें करेगी बस अगर आप इसे चूते हैं तो वू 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 कई चीजों की तरंगे उठ जाएंगी इस सिस्टम में अगर आप बस इस तरह देखें और पेड़ के बारे में एक निशकर्ष निकालें तो ये कई प्रकार के राजसायनिक और दूसरे किस्म के बदलाव ले आएगा ग्रंथियों के काम बदल जाएंगे तो मान लीजे कि आप दस हजार साल पहले के दक्षन भारत में हैं ये पूरी तरह जंगल है अगर आप इस जंगल में घूमते हैं एक दिन आपको जरूर घूमना चाहिए अगर आप जंगल में घूमते हैं तो बस देखिए जंगल में बस दो घंटे घूमिए और पूरे सिस्टम को देखिए कहीं न कहीं जीवन उलासमय महसूस कर रहा है आपके जाने बिना ये जीवन अचानक अपने आवास में महसूस कर रहा है अपने प्राकृतिक आवास में जहां इसे चलाने में हर चीज सहायक है लेकिन आज आप जरा हालात पर नज़र डालें आप कही भी हो चाहे आप मुंबई में हो, या न्यू यॉअक में, या लонडन में, पहीं भी हो उस थिती को देखें, जसमें आप घूम रहे हैं हो सकता है कि सामाजिक रूप से आप उन चीजों के आदी हो गए हो लेकिन जिस तरह के माहौल में आप घूम रहे हैं, जितनी चीज़ें हो रही हैं, उन में से कोई भी इस जीवन के लिए अनुकूल नहीं है हो सकता है कि आप इसमें अज्जस्ट हो गए हों, शायद अब आप उन शेरों से बाहर नहीं रह सकते, ये अलग बात है लेकिन जो जीवन आप हैं, वो उस तरह के माहौल की तलाश में नहीं है तो आपके अंदर जो कोई बदलाव हो रहे हैं, वो आपके अनुकूल नहीं है ग्रंथी का ठीक से काम ना करना, बस एक नतीज़ा है काम का एक बहुत ही उननत तरीका, ग्रंथीओं के काम का, उन में से एक थायरोइट का है इसे आसानी से परखा जा सकता है पहली चीज़, आपके शारेरिक और मनोवैग्यानिक पेरामीटर थोड़ा इधर उधर हो जाते हैं सिर्फ इसलिए, क्योंकि डिस्टर्बंस है और एक दूसरा आयाम, उस उधल पुधल का है, जो आपके अंदर हो रही है आपके अपने मनोवैग्यानिक धर्रे डिस्टर्बंस का एक और आयाम ये है, कि आपके अंदर किस तरह का भोजन जा रहा है ऐसा कोई तरीका नहीं है, कि आप आज कोई ऐसी चीज़ खाएं जो केमिकल से दूशित न हो अगर आप जैविक खाना भी खा रहे हैं तो उसमें भी वो थोड़ा जैविक केमिकल मिला रहे हैं ऐसी स्थिती आ गई है ऐसी चीज़ खाना बहुत ही मुश्किल है जो जंगल में पैदा की गई हो जिसे आप जंगल से तोड़ कर खा सकें वो बहुत ही कम बची हैं और कुछ लोगों के लिए भी उससे पा सकना बहुत मुश्किल है अब ये पूरा बाजार से आता है और जो चीज़ें बाजार में जाती है वो सब मातरा के बारे में होता है न कि गुनवत्ता के बारे में मेरी दादी हर दिन सबजी वाला पता है वो टोकरी लेकर घर आया करते थे बस तभी सुभा सुभा उन्होंने तोड़ी होती थी और वो साड़े साथ आठ बजे दर्वाजे पर होते थे जब वो आते और दादी उन्हें देखती थी जब उन्हें खरीदना होता था तो वो सबजी वाले को सबजियां चूने नहीं देती थी वो ही तोड़कर लाए है वो ताजी है बस अभी अभी पौधों से आई है लेकिन अगर उसे तराजू में रखना है या अगर दादी को उन्हें चुनना है एक, दो, तीन, चार ऐसे तो वो सबजी वाले को चूने नहीं देती थी तुम मेरी सबजियों को मत चूओ ऐसा बैक्टेरिया को दूर रखने के लिए नहीं था वो नहीं चाहती थी कि जिन सबजियों को उनके बच्चे अनाती पोते खाएंगे उन्हें वो सबजी वाला या सबजी वाली चूए वो उन्हें एक खास तरीके से चूती थी वो उन्हें सहलाती थी वो उन्हें दुलारती थी, वो उन्हें इस तरह ऐसे देखती थी, और तब वो उन्हें काटती थी और पकाती थी, ये कोई हसने वाली बात नहीं है, अगर ये सब चीजें आपके जीवन से जा चुकी हैं, तो आपको अपनी ग्रंथियों के काम को संभालने के लिए गोली ले होता है, यही फाइन ट्यूनिंग है, एक बहुत सक्रीव फाइन ट्यूनिंग चल रही है, आप उसे खत्म कर देते हैं और बस एक गोली लेकर किसी तरह काम चलाते हैं, आप थोड़ी बिगड़ी हुई मशीन होंगे, इस गड़बड़ी के साथ, ये मशीन तमाम तरीकों से गड़बड़ी जाहिर करेगी, और आपको पता सिर्फ तभी चलेगा, जब आप उसे एक सीमा तक ले जाएंगे, जब आप छोटी मोटी चीजों के साथ जीते हैं, तो वो जाहिर नहीं होगा, ये ऐसा है, देखिए, अगर आपके टायर में हवा नहीं है, तो भी आप 20 किल किलोमीटर की स्पीड से घर जा सकते हैं, पता है, कुछ चीजें चटक जाएंगी, कुछ चीजें फट जाएंगी, लेकिन फिर भी आप चला सकते हैं, सिर्फ तभी जब आप 200 किलोमीटर प्रती घंटे की स्पीड पर हैं, और टायर फट जाए, तब आप जानते हैं कि आप आप सडक से उड़ जाएंगे, तो बस यही बात है, अगर इन सब चीजों को ठीक से संभाला जाए, और तब आप अपने जीवन को एकुच्च स्तर की तीवरता पर ले जाएं, तो वो चलता रहेगा, अगर आप अपना जीवन बिना उस संतुलन को लायत तीवर बनाते हैं, तब आप देखेंगे वो आपक होएगा, अपने आसपास ऐसा होते हुए आप हर दिन देखते हैं, तो अपने जीवन में उतना निवेश करना, वैसे आप अपने शहर छोड़ कर जंगल में जाकर नहीं रह सकते, वाइल लाइफ एक्ट है, आपको हिरासत में ले लिया कम से कम खुद को तयार तो कर लें, ताकि उन चीजों का आप पर ज्यादा असर ना हो, उसका असर वैसे भी होगा, लेकिन कितना ये सवाल है, कितना असर, कम से कम अपने घर में आप खुद के चारोर कुछ पौधे रखें, अगर जगा नहीं हैं, अपने कमरे को भरें, ये कुछ सनकी बेडरूम बनाने जैसा है, चत को आधी खोल दें, ओ, लेकिन उपर एक और मंजिल है सद्गुरू, ठीक है, कमबक्त दिवारों को खोल दें, ताकि अंदर थोड़ी धूप आ सके, हाँ, ये नहीं कि हर चीज बंध है, और बस एक एर कंडिशनर हर समय बर चल रह रहा है, ये एक चीज है, आपके चारों और मौजूद ये गूंच इस शरीर को पूरी तरह से बेचायन कर रही है, पूरे समय है, खासकर जब मैं देश से बाहर होता हूँ, खासकर अमेरिका में, यॉरप में भी ये थोड़ा बेहतर है, अमेरिका में तो हर समय कोई ना अगतार, थर-थराती रहती है, ज्यादतर लोग इसे लेकर सचेतन नहीं है, लेकिन ऐसा उनके साथ हो रहा है, उनका एक दिन में आठ घंटे सोना ही बस इसलिए है, कि वो अपने प्राकृतिक आवास में नहीं रह रहे हैं, वो सो कर खुद को बचाने की कोशिश कर रहे है लेकिन खुद को बचाने की कोशिश मरना चुनने जैसा है, तो खुद को बीमारी से बचाने के लिए, खुद को मानसिक बीमारी से बचाने के लिए, खुद को हर किस्म के असंतुलन से बचाने के लिए, आप सोते रहते हैं, दिन में 8-10 घंटे, ये आपके जीवन का आधा है, आप मरे हुए हैं, मृत्यू हमेशा एक अच्छा समाधान है, लेकिन हम उस समाधान की तलाश नहीं कर रहे हैं, हम जीवन में समाधान खोज रहे हैं, न कि उसे खत्म करके, अगर आप कोई चीज खत्म कर दें, वो ठीक हो जाती है, है न, हो जाएगी न, होगी, लेकिन व पूरी तरह ठीक रहना चाहते हैं, जब आप चलते हैं, तो आपको हमेशा मानव जीवन के अलावा, दूसरे जीवन के बारे में सचेतन होना चाहिए, ज्यादतर लोग इंसानों के प्रती भी सचेतन नहीं होते, तो मैं आपको याद दिला रहा हूं, हर चीज जो जिन्दा है, उसके प्रती आपको सचेतन होना चाहिए, एक पेड, एक पौधा, घास का तिनका, कूटता हूँ टिड़ा, और आपके पास से गुजरते वो लोग, जिन्हें आप पसंद नहीं करते, अपने आसपास की हर चीज के प्रती बिना भेदभाव के जीवन्त होने जैसी आसा आपकी थाइरोइट समस्या को ठीक कर सकती है, यकीनल, सुभा का हट योग है, क्रियाएं हैं, ये सारी चीजें निश्चित रूप से मदद करेंगी, शक्तिशाली रूप से प्रान प्रतिष्ठित स्थान, कई चीजे हैं, एक मुख्य कारण ये है कि टेकनोलोजी के विकास के साथ इनसान कम सक्रिय होते जा रहे हैं, एक दिन में औसतन एक इनसान जितनी गतिविधियां, जितनी शारीरिक गतिविधियां वो पहले किया करते थे, लोगों की पिछली पीडियां और उसकी तुलना में अभी हम जितना शारीरिक काम कर रहे हैं, वो बहुत ही कम है, ग इस्तर पर सोने मत चले जाएए, अगर आप थोड़ा संतुलन महसूस करते हैं, तो आपको काम में कूद पढ़ना चाहिए, जहां भी उत्साह और आनंद में कोई काम हो रहा हो, आपको उस काम में कूद जाना चाहिए, और अगर आप बीमार महसूस कर रहे हैं, तो आपको उस कर रहे हैं तो काम में लगना एक सरल समाधान है इन समस्याओं खा और आप काम को आप में से जो लोग नियॉयॉर्क में हैं मैं आपको बता रहा हूं आप काम को आपकी कलाई पर वो हेल्थ पैंड है दस कदम बारा कदम ऐसा मत कीजे काम करने का वो तरीका नहीं है वैसा करने से आप ज़्यादा बिमार हो जाएंगे बस खोशी-खोशी कुछ करना प्रस्णता पूर्वक जीवन्थ होना गतिविदी है अगर आप नहीं जानते कि यहां बैठे हुए कैसे ओ लास पून रूप से जीवन्थ हो तो जाकर बस खेलिए कोई खेल खेलिए यूहीं चारो और दोडिए चलते हुए यूहीं टिड़े की नकल कीजिए कोशिश कीजिए क्यों नहीं आपने ऐसा कभी नहीं किया आपके साथ यही समस्या है अब जब आप जाएंगे तो मैं आपको देखना चाहता हूँ क्योंकि आप घास पर चलने वाले हैं बहतर होगा कि आप एक टिडड़े की तरह उचके हैं आप देखेंगे कि आप में कितनी जीवन तता आ जाएगी असल में आप आपकी बुन्यादी समस्या यह है कि आप अपने जीवन के बारे में बड़े गंभीर हो गए हैं तो हमें आपको फेर याद दिलाना होगा आप वैसे भी मरेंगे इस बारे में बहुत गंभीर मत हो यह क्योंकि यह बड़ी जल्दी खत्म हो जाएगा आपको पकड धीली करनी होगी अभी अगर आप पकड धीली करते हैं तो आखरी द्रिश्य अलग होगा वरना लोग आपको ऐसे देखेंगे यह आपके साथ बहुत बढ़िया चीज होई आपने पकड धीली करती अगर आप अभी से पकड धीली करतें तो आप देखेंगे कि जीवन बड़े यह अद्भुर्ध धंग से घटित होगा झापके से बड़े कि अधया चीज होगा